हाई दोस्तों आज मैं आ गिया हूँ रानागाट बेगोपाड़ा में एक बेकाड़ी है उसका नाम है कंचन बेकाड़ी यहां क्रिस्मस का बहुत अच्छा केक बनता है चलिए देखते हैं कैसे केक बनता है चलिए मेरे साथ यहां दो किलो केक बनाने के लिए दो किलो बटर लिया गिया है अमुल का बटर आप देख सकते हैं चाट्टो की इसको अच्छा से फटा जड़ा है बहुत अच्छा से मिलाया जड़ा है यह दो किलो बटर आप इसमें दो किलो चीनी मिलाया जा रहा है देखिए बाटर और चीनी को बहुत अच्छा से पाइल किया जा रहा है अच्छा से मिक्स होना चाहिए तब एक एक बहुत अच्छा होगा अच्छा से चाहिए देखिए कितना अच्छा से बाटा राउचीनी का मिक्स बन गिया है अब इसमें अंडा दे दिया जाएगा एक एक करके अंडा फोड़ा जा रहा है टोटल दो किलो केक बनाने के लिए पचास अंडा लगेगा अब इसमें दो चमुझ बेकिंग पाउडर मिलाया जा रहा है देखिए दो चमुझ बेकिंग पाउडर अब इसमें 300 ग्राम काजू मिलाया जा रहा है 300 ग्राम काजू अब इससे अच्छे से मिलाया जा रहा है तक कि फूरा मिक्स अच्छा से बने अब इसमें दिया गिया 300 ग्राम किसमिस सूखा किसमिस अब को मर्केट से मिल जाएगा एकदम सूखा किसमिस और इसमें दिया गिया 300 ग्राम कैंडिड इसके बाद इसे अच्छे से मिलाया जारा है अब इसमें दिया गया है और इसमें दिया गया है 500 ग्राम मौरॉबा मौरॉबा थोड़ा सा ज़्यादा लगता है इसलिए 2 किलो में 500 ग्राम मौरॉबा इसको अच्छा से मिलिया जा रहा है अब इसमें दिया जा रहा है 300 ग्राम चेरी चेरी दे के बहुत अच्छा से मिला जा रहा है अब इसमें भैनिला और केक का कलर दिया लिया है अब इसमें अच्छा से मिला जा रहा है अब इसमें मिला जा रहा है दो किलो मैदा दो किलो केक में दो किलो मैदा लगेगा अविष मेक्स को दिरे दिरे ट्रे में भड़ा जा रहा है एक एक पाउंड के लिए एक एक तो ट्रे है यहां सब भर भर के इसको भटी में दिया जाएगा अभी इसमें भड़ा जा रहा है जाएगा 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 रहा है मुखरा है यह है भटी दिखिये कितना बड़ा भटी है यहां आख से चारो तरग हुआ है इस घट्टी में एक एक टो करके ट्रे को रखा जाएगा धीमा आज में एक एक बनेगा अब एक एक करके ओट्रे को इस भट्टी में रखा जा रहा है अब देखते रहिए ज स्रय हुआ है ज स्क्षण करूड़ नाज में एक जाएगा यहाओड़ नाज में एक बनेटे को बनेगे नाज में एक एक बनेगा मैं भी केक बनाने के लिए दिया हूँ मेरा भी केक इस भटी में है 45 मिनित बाद मेरा भी केक बन जाएगा इस भटी से निकल के आएगा गरम गरम केक ऑाएगार मेरा जाएगा दोस्तो आप भी केक भटी से बाहर निकल के आ गिया है अभी इसे ठंडा होने के लिए रखा गिया है उसके बाद ये ट्रेसे निकला जाएगा हाँ अब ट्रेसे निकल गिया है अब देखिए कितना बड़िया केक है कितना अच्छा कलर है यह है क्रिसमस केक यह बेकरी जो है कंचन बेकरी क्रिसमस केक बनाने के लिए मसूर है देखिए कितना अच्छा बना अब मैं घर आगुया हूँ अब के कट रहा हूँ अब दिखते हैं इसका टेस्ट कैसा है वह लजवाब है बहुत अच्चा है अगर एक वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक से यार और सब्सक्राइब कर दिजए थैंक यू